नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। Republic TV के Editor-in-Chief Arnab Goswami ने Bombay High Court के उस आदेश को चुनौती दी है जिसमें कोर्ट ने उनको अंतरिम जमानत देने से इनकार कर दिया था। Arnab Goswami के खिलाफ इसलिए ये मामला दर्ज हुआ था क्योंकि इंटीरियर डिजाइनर अन्वय और उसकी मां ने 2018 में कथित रूप से आत्महत्या कर ली थी और अपनी आत्महत्या के लिए Arnab Goswami समेत दो लोगों को जिम्मेदार ठहराया था। पहले ये मामला क्लोज हो गया था, बाद में इस मामले को रीओपन करके Republic TV के प्रधान संपादक Arnab Goswami की गिरफ्तारी की गई। इसके बाद जब जमानत याचिका लगाई गई तो लोअर कोर्ट से वो खारिज हुई, फिर हाई कोर्ट गए इंटरिम जमानत के लिए, जिसे हाई कोर्ट ने नहीं माना। तीन दिन तक सुनवाई की, फिर उसको ये कहते हुए खारिज कर दिया कि इसमें कोई ऐसी अधारण असाधारण परिस्थितियाँ नहीं है जिसकी वजह से वो हस्तक्षेप करे और जो याची है उसको निचली अदालत में जाना चाहिए अपनी जमानत के लिए। जबकि Arnab Goswami और उनके वकील का कहना है कि पूरी गिरफ्तारी जो है गैरकानूनी है, क्योंकि केस को रीओपन करने से पहले कोर्ट से इसकी अनुमति ली जानी चाहिए थी, जो कि अलीबाग पुलिस ने अनुमति नहीं ली, रायगढ़ पुलिस ने नहीं ली और सिर्फ कोर्ट को सूचना देकर के मामले को खोल दिया और फिर आनन फानन में गिरफ्तारी की, जो कि बदले की भावना से की गई। वो साफ-साफ दिख रही थी कि किस तरीके से वो गिरफ्तारी हुई। उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ Arnab Goswami ने यह अपील अधिवक्ता निर-, निर्मिमेश दुबे के माध्यम से दायर की है। अर्नब ने याचिका में महाराष्ट्र सरकार के साथ ही अलीबाग थाने के प्रभारी मुंबई पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह को भी पक्षकार बनाया है। इस बीच महाराष्ट्र सरकार ने भी अपने अधिवक्ता सचिन पाटिल के माध्यम से न्यायालय में कैविएट दाखिल की है ताकि उनका पक्ष सुने बगैर गोस्वामी की याचिका पर कोई आदेश नहीं दिया जाए। आपको बता दें कि पिछले दिनों Arnab Goswami supreme court पहुंचे हुए थे विशेषाधिकार हनन के मामले में, जिसमें कि विधानसभा सचिव ने नोटिस जारी किया था और उसमें उनको धमकाया था कि आपने ये नोटिस कैसे supreme court में सबमिट कर दिया, ये गोपनीय था। इसको लेकर के supreme court काफ़ी नाराज हुआ था और उस पर नोटिस जारी किया था कि क्यों ना विधानसभा सचिव के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की जाए। वो मामला अभी पेंडिंग है, तब तक दूसरे मामले को लेकर के Arnab Goswami पहुंच गए हैं। दरअसल Arnab Goswami supreme court का दरवाजा खटखटा करके ये बताना चाहते हैं कि उनके साथ अन्याय हो रहा है और बदले की भावना से कार्रवाई हो रही है, जिसमें कि Bombay High Court भी उनकी सुनवाई नहीं कर रहा है। अब देखते हैं कि supreme court इसमें क्या रुख अख्तियार करता है, संभवतः कल इस पे सुनवाई होगी। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।